दोस्तों, एक तरफ राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, बहुत ही अच्छा इंटरेक्शन हो रहा, अच्छा मीडिया कवरेज मिल रहा, पब्लिक सपोर्ट मिल रहा। हो सकता है इससे कांग्रेस पुनर्जीवित हो जाए, कांग्रेस उभर के आ जाए। लेकिन इस बीच में उनके ही पार्टी के कुछ लोगों ने ठान रखा है कि उनकी लंका लगा देनी है। जी, हम बात कर रहे हैं फॉर्मर होम मिनिस्टर शिवराज पाटिल की, जो कि एक कंट्रोवर्सी में फंस चुके हैं। आज क्या हुआ ये मैं बाद में बताऊंगा। इससे पहले भी ये हिंदू जो है टेररिज्म, हिंदू आतंकवाद या फिर भगवा आतंकवाद जैसे स्टेटमेंट दे चुके हैं। आज इन्होंने ये कह दिया कि भगवान Shri Krishna gave lesson of jihad to Arjun in the part of Gita in Mahabharata. मतलब भगवान श्री कृष्ण ने जो अर्जुन है उसको जो गीता का उपदेश दिया था महाभारत में, उसमें श्री कृष्ण ने जिहाद का उपदेश दिया है। मतलब घड़े बकचोदी है यार। जिहाद समझ रहे हो आप, जो बाबर का जिहाद था आपका, जो कश्मीर में आतंकवादियों का जिहाद होता है, जिसका एक ही मकसद होता है कि एक धर्म को प्रोटेक्ट करना और बाकी जो धर्म है उसको बर्बाद कर देना, और इसको इन्होंने लिंक कर दिया महाभारत से। भैया महाभारता में वो धर्म युद्ध था, उस टाइम का धर्म को अभी के धर्म से आप कंफ्यूज या कंपेयर नहीं कर सकते हो। उस टाइम ना कोई कास्ट था ना कोई क्रीड था, उसका कुछ केस तो था नहीं धर्म का। अब जो लड़ाई हो रहा था वो हो रहा था पांडव और कौरवों के बीच में, दोनों एक ही घर के थे, एक ही भाई बंधु थे, तो उसमें कैसे आप कह सकते हो कि ये धर्म युद्ध को मैं जिहाद से कंपेयर कर दूंगा? मतलब घने बकचोदी की कोई लिमिट नहीं होती है। और इस तरह का स्टेटमेंट अभी जो चुनाव का माहौल चल रहा, इसमें ये लोग क्या करते हैं, कंट्रोवर्सी में आने के लिए, लाइमलाइट में आने के लिए इस तरह के स्टेटमेंट देते रहते हैं। तो आगे जाके इनके ही पार्टी के लिए और इन्हीं के लिए नुकसानदायक होगा। भैया मतलब अक्कल एकदम घुटने से भी नीचे चली गई है क्या? ये गीता जो है, भगवत गीता को मतलब प्रोफेशनल कोर्सेज में डाला जा रहा आज। आप यूएस में जाओ, नॉर्वे में जाओ, जर्मनी में जाओ, जापान में जाओ, नीदरलैंड में जाओ, कहीं भी बड़ा बड़ा कनाडा में जाओ, कहीं भी जाओ, मतलब बहुत जगह ये स्ट्रक्चरल कोर्स के रूप में पढ़ाया जाता है, एलिमेंट्री एजुकेशन में, बिजनेस कोर्सेज में, क्योंकि इसका बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट होता है लाइफ टू लाइफ में, आपका जो डेली प्रॉब्लम्स होता है उसके सॉल्यूशन के लिए। और ये मतलब आदमी इसे लिंक कर रहा उस जिहाद के लिए, बस कुछ पॉपुलैरिटी के लिए, कुछ नेम और फेम के लिए। तो भैया इस तरह की चीज़ें मत करो, इससे तुम कुछ भी नहीं हासिल करने वाले हो। तुम अपने ही पार्टी को गर्त में मिलाओगे, क्योंकि कोई भी हो ना, हिंदू समाज, हिंदू समाज क्या, जो हिंदुस्तान का रहने वाला एक एक आदमी है, जो पढ़ा लिखा इंटेलेक्चुअल क्लास भी है, जो कि गीता को अच्छे से जानता है, वो तुम्हारी इस तरह की वाहियात बातों से एग्री नहीं करेगा और तुम ही आगे जाके मतलब गर्त में जाओगे।